Good morning everyone, welcome to All India Students Community. मैं All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज है 13 जनवरी और 13 जनवरी से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हम इस वीडियो में हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर कवर करेंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने कॉपी पेन नहीं निकाला है तो निकाल लीजिए, क्योंकि बहुत कुछ बताने के लिए है और बहुत कुछ नोट करवाने के लिए। तो चलो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय प्रवासी सम्मान पुरस्कार किसके द्वारा दिए गए? Recently the Indian Pravasi Samman awards were given by whom? And the correct answer will be, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा तो हमारे देश के जो राष्ट्रपति हैं उन्हीं के द्वारा 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस के मौके पर ये पुरस्कार प्रदान किए गए। और टोटल 30 लोगों को, या फिर आप बोल सकते हैं इन 30 लोगों में कुछ ऑर्गेनाइजेशन है और साथ ही साथ एनआरआई जी हैं जिनको ये पुरस्कार दिए गए हैं। तो 30 संस्था और जो प्रवासी हैं, भारतीय प्रवासी हैं, उनको ये अवार्ड दिए गए हमारे देश के राष्ट्रपति द्वारा। आप मुझे कमेंट करके बताएंगे हमारे देश के इस समय राष्ट्रपति कौन है और ये किस नंबर के राष्ट्रपति हैं। अगर मैं बात करूं प्रवासी दिवस की, आपको मालूम होगा हर साल 9 जनवरी को क्या मनाया जाता है? प्रवासी दिवस मनाया जाता है, प्रवासी भारतीय दिवस हर साल 9 जनवरी को। इस साल सोलवा इसका इस बार इस, इस साल इसका सोलवा संस्करण जो है मनाया गया है। अगर मैं बात करूं राष्ट्रपति की, तो हमारे जो राष्ट्रपति हैं इस समय वो है रामनाथ कोविंद। कौन है? रामनाथ कोविंद। और हमारे संविधान का अनुच्छेद 52 कहता है कि हमारे देश का एक राष्ट्रपति होगा, there shall be a president of India. और ये किस में बोला गया है? अनुच्छेद 52 में बोला गया है। अगर मैं बात करता हूं अनुच्छेद 58 की, तो अनुच्छेद 58 जो है ये बात करता है किसके बारे में, कि राष्ट्रपति बनने के लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए, इसके बारे में बताया गया है आर्टिकल 58 में। ये क्वालिफिकेशंस के बारे में बात करता है कि एज क्या होनी चाहिए, उसको कोई पद नहीं होना चाहिए, वो राज्यसभा का मेंबर बनने लायक होना चाहिए। तो ये सारी जानकारी हमें मिलती है अनुच्छेद 58 से, आर्टिकल 58। वहीं पर बहुत ही फेमस है आर्टिकल 61। इसका संबंध किससे है? इंपीचमेंट, जिसको हिंदी में बोलते हैं महाभियोग। तो अनुच्छेद 61 में बताया गया है कि कैसे राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है, जिसकी जानकारी महाभियोग आर्टिकल 61 में मिलती है। दोस्तों, आज का पहला सवाल आप लोगों से, अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों ही अपने पद पर नहीं है तो बताइए कौन उस समय राष्ट्रपति का कार्यभार संभालेगा? ये पहला सवाल है। जितने भी स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का सही जवाब देंगे, मेरे द्वारा जितने भी पूछे गए इस वीडियो के अंदर सवाल का अगर आप सही जवाब देते हैं तो इस मंथ में, इस मंथ के लास्ट में आप जीत सकते हैं इस महीने के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स, वो भी पूरा मंथली करंट अफेयर्स का pdf free of cost. Clear है? तो दोस्तों एक बार वीडियो को लाइक कर दो, जो क्वेश्चंस पूछ रहा हूं उनका जवाब देते रहे, आप जी बन सकते हैं विनर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरोग्य मेले की शुरुआत कहां पर की गई? Where was the Arogya Mela started? And the correct answer will be, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा उत्तर प्रदेश। क्या होगा? उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद में, कहां पर? उत्तर प्रदेश के अंदर एक जगह है फर्रुखाबाद, वहीं पर जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ द्वारा जो है फर्रुखाबाद में आरोग्य मेले की शुरुआत की गई। क्यों की गई आरोग्य मेले की? इसके अंदर लोगों को मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना और साथ ही साथ आयुष्मान भारत योजना के प्रति जागरूक किया जाएगा। और जो ये आरोग्य मेले हैं इसमें क्या होगा, हर साल 11 जनवरी को इसकी शुरुआत हुई थी और यहां पर बताया गया कि हर रविवार राज्य के सरकारी अस्पतालों में आरोग्य योजना के तहत लोगों का इलाज किया जाएगा। इसकी शुरुआत की किसने? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने। अच्छा, आपको याद होगा अभी पिछले साल योगी आदित्यनाथ के पिता का निधन हो गया था। उनके पिता का क्या नाम था आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। अगर मैं यहां पर बात करता हूं उत्तर प्रदेश, यहाँ की राजधानी क्या है सभी को पता होगा, लखनऊ जो है ये उत्तर प्रदेश की राजधानी है। अगर आपसे पूछा जाए किस नदी पर बच, किस नदी पर है, तो लखनऊ जो है आप लोगों को गोमती नदी के किनारे पर स्थित होगा। कहां पर है? लखनऊ जो है ये गोमती नदी के किनारे स्थित है। अगर अभी हम बात करते हैं हाल फिलहाल में उत्तर प्रदेश किन वजह से चर्चा में रहा, अभी आपको याद होगा कुछ दिनों पहले मैंने आपको बताया था मुख्यमंत्री माटी कला योजना, मुख्यमंत्री माटी कला योजना की शुरुआत उत्तर प्रदेश में हुई थी। ये क्या थी? जो प्लास्टिक से बने सामान है उनको रोकने के लिए और मिट्टी से बने सामानों को बढ़ावा देने के लिए कुम्हार जाति को 10 लाख तक का लोन दिया जा रहा था मुख्यमंत्री माटी कला योजना के तहत, वो भी बिना ब्याज के। आपको याद होगा एक किताब है जिसका नाम है बाय बाय कोरोना। क्या नाम है? Bye bye corona. इस किताब इस किताब को लिखा है किसने? प्रदीप श्रीवास्तव ने। और इस पुस्तक का विमोचन किया गया था उत्तर प्रदेश की जो गवर्नर है, राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल द्वारा। कुछ दिनों पहले आपको याद होगा आनंदीबेन पटेल ने सेफ सिटी प्रोजेक्ट भी लॉन्च किया था महिलाओं की सुरक्षा के लिए, और मिशन शक्ति लॉन्च किया गया था, ठीक है, उसी के तहत ग्लास रूम भी बनाए गए थे। प्रत्येक जिले में मानव तस्करी विरोधी पुलिस स्टेशन खोले गए। ये भी कहां पर खोले गए? उत्तर प्रदेश में ही। मंडुआ डीही रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? बनारस रेलवे स्टेशन कर दिया गया। और आपको याद होगा सबसे ज्यादा घरेलू पर्यटक जो घूमने पहुंचे वो कहां पर पहुंचे थे? उत्तर प्रदेश के अंदर ही घूमने पहुंचे थे। अगर मैं बात करता हूं यहाँ के मुख्य न्यायाधीश की, तो यहाँ के मुख्य न्यायाधीश का क्या नाम है? चीफ जस्टिस का गोविंद माथुर। क्या नाम है? गोविंद माथुर। कुछ दिनों पहले दोस्तों एक जूलॉजिकल पार्क चर्चा में था, जूलॉजिकल पार्क, और वो था शहीद अशफाकुल्ला जूलॉजिकल पार्क। ये कहां पर बनाया जा रहा है? आज का दूसरा सवाल आप लोगों के लिए, शहीद अशफाक उल्ला जूलॉजिकल पार्क कहां पर बनाया जा रहा है? आप मुझे कमेंट करके देंगे। और मछली उत्पादन में जितने भी मैदानी क्षेत्र हैं उनमें टॉप पर है उत्तर प्रदेश, मैदानी इलाकों में, ठीक है। और आपको याद होगा सादी अनुदान योजना यहीं पर शुरू हुई थी, और सिख गुरु के इतिहास को स्कूल में, स्कूल के पाठ्यक्रम में शामिल करने वाला राज्य भी उत्तर प्रदेश ही बना था। अगर आपसे पूछा जाए उत्तर प्रदेश किन किन राज्यों को टच करता है, तो उत्तर प्रदेश की सीमाएं लगती है उत्तराखंड, जो कि उत्तर प्रदेश से अलग होकर ही एक राज्य बना था। दूसरा है हिमाचल प्रदेश, तीसरा है हरियाणा, चौथा मध्य प्रदेश इसको टच करता है, छत्तीसगढ़ इसको टच करता है, झारखंड इसको टच करता है, और साथ ही साथ बिहार भी इसको टच करता है। और आठवां राज्य आप बोल सकते हैं दिल्ली भी जो है उत्तर प्रदेश को टच करता है। तो बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश, ये आठ राज्य और एक यूनियन टेरिटरी है जो उत्तर प्रदेश को टच करती है। तो टोटल आप बोल सकते हैं एट प्लस वन जो है ये उत्तर प्रदेश को टच करते हैं। क्लियर है? चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगले क्वेश्चन पर जाने से पहले आप मुझे बताएंगे राजस्थान के सीएम गवर्नर का नाम, आप मुझे बताएंगे बिहार के सीएम और गवर्नर का नाम। क्या मेघ संदेश ऐप बिहार के अंदर ही लॉन्च किया गया था? अगर हाँ तो हाँ लिखे, अगर ना तो कमेंट करके बताएं मेघ संदेश ऐप कहां पर लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने छात्रों को दो जीबी डाटा प्रतिदिन फ्री देने का वादा किया है? Which state has promise to give two GB data per day free to students? And the correct answer will be Tamil Nadu. तो अभी हाल ही में तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री हैं पलानी स्वामी, उन्होंने छात्रों को हर हर दिन जो है दो जीबी डाटा फ्री देने का वादा किया। क्यों किया गया है? जैसा कि आप सभी को पता होगा, कोविड नाइनटीन के बाद सभी क्लासेस जो है ऑनलाइन हो रही है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए स्कूल और कॉलेजों के आ, सभी छात्रों को दो जीबी डाटा फ्री दिया जाएगा जनवरी से अप्रैल तक। कहां पर? तमिलनाडु में। अब बात तमिलनाडु की है तो तमिलनाडु से रिलेटेड चीजों को जान लेते हैं। सबसे पहले तमिलनाडु का कैपिटल क्या है, और तमिलनाडु का कैपिटल सुनते ही आपको याद आया होगा चेन्नई। तो चेन्नई जो है ये तमिलनाडु का कैपिटल है। और चेन्नई में आपको क्या मिलेगा? चमड़ा अनुसंधान केंद्र। कहां पर है? चेन्नई के अंदर है। सीएम यहाँ के ई के पलानीस्वामी है और गवर्नर की बात करें बनवारी लाल पुरोहित जो है यहाँ के गवर्नर है। मीनाक्षी मंदिर ये कहाँ पर है? काफी बार पेपर में पूछा जाता है। मीनाक्षी मंदिर जो कि मदुरई में है, ये तमिलनाडु में ही है। अभी तमिलनाडु का अड़तीसवां जिला बन गया मयिलादुथुरई। अड़तीसवां जिला क्या बना है? मयिलादुथुरई यहाँ का अड़तीसवां जिला होगा। और मछली उत्पादन में टॉप पर कौन सा राज्य है अगर पूछे तो वो तमिलनाडु ही है। ठीक है, मोदी किचन की शुरुआत तमिलनाडु से हुई थी। बाजार कर्ज में टॉप पर तमिलनाडु है। और भारत का दूसरा रॉकेट लॉन्च पोर्ट ये कहां पर बनाया जा रहा है? भारत का दूसरा रॉकेट लॉन्च पोर्ट ये बनाया जा रहा है तमिलनाडु के अंदर। और कहां पर? कुलशेखर पट्टिनम एक जगह है थुत्तुकुड़ी में, यहाँ एक राज जिला है थुत्तुकुड़ी, वहीं पर कुलशेखर पट्टिनम जगह है, वहीं पर बनाया जा रहा है भारत का दूसरा रॉकेट लॉन्च पोर्ट, जहां से रॉकेट लॉन्च किए जाते हैं। ठीक है, ई व्हीकल पर हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट छूट देने वाला राज्य तमिलनाडु बना था। अगर मैं बात करूं यहाँ की सबसे ऊंची चोटी की तो मुलाया नगरी, मुलाया नगिरी जो है यहाँ की सबसे ऊंची चोटी है तमिलनाडु की। जी सॉरी, मुलाया नगरी तो कर्नाटका का है, सॉरी कर्नाटका का है मुलाया नगरी, तमिलनाडु की है Doddabetta. I am very sorry, मैंने थोड़ा गलत बोल दिया, डोडा बेटा, डोडा बेटा जो है ये तमिलनाडु का है। और साथ ही साथ नीलगिरी हिल्स का भी सबसे ऊंची चोटी जो है वो डोडा बेटा ही है। ठीक है, जिसका हाइट लगभग कितना है अगर आपसे पूछा जाए, आई थिंक चेक कर लेना यार, ये थोड़ा याद नहीं आ रहा इसका हाइट कितना है। डोडा बेटा सबसे ऊंची है। लोकसभा की टोटल सीटें यहाँ से उनतालीस है, राज्यसभा की टोटल सीटें तमिलनाडु से अट्ठारह है। एरिया के अकॉर्डिंग ये दसवें स्थान पर आता है और पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग तमिलनाडु छठे स्थान पर आता है। देश का पहला इलेक्ट्रिक वाहन पार्क तमिलनाडु के अंदर बनाया जा रहा है, देश का पहला इलेक्ट्रिक वाहन पार्क। और कल की वीडियो के अंदर मैंने क्या बताया था, देश का पहला स्काई पार्क कहां पर बना जाए, स्की पार्क, ये हिमाचल प्रदेश में बन रहा है, शिमला में कुफरी कुर, कुर, कुफरी करके एक जगह है वहां पर। और अगर बात करें अभी यहीं की तमिलनाडु की एम नेत्रा को यूनाइटेड नेशन की goodwill ambassador to the poor भी नियुक्त किया गया था और राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2019 में टॉप पर रहा था तमिलनाडु। ठीक है, चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया गया? When was national youth day recently celebrated? और इसका जवाब देने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, नीचे देखिए एक लाइक का बटन होगा, दबा दीजिए। ये वीडियो आप लोगों के लिए है। हर रोज आप लोगों को सुबह साढ़े छह बजे के आसपास वीडियो मिलेगा, जिसके अंदर टॉप सेलेक्टेड क्वेश्चंस होंगे जो एग्जाम पैटर्न पर होंगे। आप लोगों के लिए, आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो, बेहतरीन क्वेश्चन का कलेक्शन लेकर आऊंगा, डिटेल्स में चीजों को डिस्कस करेंगे ताकि आप लोगों को सिर्फ चीजें सीखे नहीं, जाने नहीं, उसके प्रति आप लोगों के अंदर एक ऐसा जुनून हो जानने का। हर रोज आप लोगों के लिए साढ़े छह बजे वीडियो आएगा, तो याद लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर करें। किसी भी एग्जाम में बैठो करंट अफेयर्स जरूर आता है। और धीरे धीरे आप देख रहे होंगे जैसे अभी सीईटी होने लगेगा 2021 में, तो आप लोगों का जो परसेंटेज करंट अफेयर्स का 20 से 30% रहता था वो बढ़कर कहीं ना कहीं 35% हो जाएगा। तो करंट अफेयर्स को फोकस रखिए आने वाले दिनों में। तो हाल ही में राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया गया? 12 जनवरी को। तो हर साल 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद की जयंती को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है और कब से मनाया जाता है? तो जो राष्ट्र युवाओं को क्या करने के लिए, एक तरीके से आगे लाने के लिए कि युवाओं के बिना कुछ नहीं हो सकता। दूसरा, अठारह 12 जनवरी अठारह को स्वामी विवेकानंद जी का जन्म हुआ था। उनके आदर्शों पर चलने के लिए, उनके आदर्शों के प्रति युवाओं को जागरूक करने के लिए हर साल 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। उन्नीस सौ चौरासी में सरकार ने घोषणा की कि हम राष्ट्रीय युवा दिवस मनाएंगे और पहली बार 1985 में राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया था। ठीक है, वहीं पर एक सवाल और पूछता है, राष्ट्रीय युवा महोत्सव दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय युवा महोत्सव दिवस 12 जनवरी से 16 जनवरी के बीच मनाया जाता है। राष्ट्रीय युवा महोत्सव दिवस, इसकी भी शुरुआत 12 जनवरी यानी कि कल से हो गई थी। अगर आपसे पेपर में पूछा जाए युवा दिवस, राष्ट्रीय युवा दिवस का विषय क्या था, थीम क्या थी, तो इसका जो थीम था वो क्या था? युवा, Y U V double Y U V double A H, युवा। इसके आगे था उत्साह नए भारत का, युवा उत्साह नए भारत का, ये था इसका विषय, उत्साह नए भारत का। 12 जनवरी को मनाए गए राष्ट्रीय युवा दिवस का थीम। अब आप लोगों के लिए एक सवाल, आप मुझे बताएंगे अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब दे पाएंगे। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है, कमेंट करके बताइए। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिंदु सागर झील किस राज्य में स्थित है? Bindusagar lake is located in which state and the correct answer will be Odisha. तो बिंदु सागर झील जो है ये ओडिशा के अंदर स्थित है। ओडिशा की जो राजधानी है भुवनेश्वर, वहीं पर आपको मिलेगी बिंदु सागर झील, लिंगराज मंदिर के आसपास। जो लिंगराज मंदिर के बारे में आपने आ, सुना होगा, बहुत ही फेमस मंदिर है। कभी कभी तो सीधा सीधा पूछ भी लेता है कि ये जो लिंगराज मंदिर है ये कहाँ पर है, ओडिशा में है। और ओडिशा के अंदर ही भुवनेश्वर में है बिंदु सागर झील। अभी इस झील को सफाई करने के लिए या फिर आप बोल सकते हैं इस झील की कायाकल्प बदलने के लिए एक योजना की शुरुआत की गई और इस योजना का नाम था बिंदु सागर झील कायाकल्प परियोजना। बिंदु सागर झील कायाकल्प कायाकल्प परियोजना, ये इसका नाम है इस परियोजना का। इसके तहत इस झील को साफ किया जाएगा और भारत के अंदर इसको मतलब स्वच्छ भी माना जाता है और बहुत ही इसका धार्मिक मतलब संबंध है इस झील का, बिंदुसागर झील का। ये ओडिशा के अंदर स्थित है और इसकी जो योजना की शुरुआत की गई वो यहाँ के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक और हमारे जो केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री है धर्मेंद्र प्रधान, इनके द्वारा जो है इस योजना की शुरुआत की गई है कि हम इस जो है झील को साफ रखेंगे। तो ये कहाँ पर है? ओडिशा में। आपको याद होगा पिछले साल ओडिशा के अंदर ही है कोणार्क का सूर्य मंदिर, जिसका 100% क्या किया गया था, 100% सूर्यकरण कर दिया गया था। ठीक है, 100% सूर्यकरण किया गया। अमृत रैंकिंग के तहत टॉप पर कौन सा राज्य रहा था अमृत के तहत, तो वो ओडिशा था। गरिमा योजना की शुरुआत यहीं पर हुई थी। कोविड केयर होम्स की स्थापना, मतलब नगर लेवल पर हर हर गांव में कोविड केयर होम्स बनाए गए थे। बलराम योजना की शुरुआत यहाँ पर हुई थी, भूमिहीन किसानों को लोन देने के लिए। और यहाँ के सन टेम्पल को आइकॉनिक जो है यूनेस्को की आइकॉनिक साइट में शामिल किया गया था। Biofloc fish technology, biofloc fish farming technology, biofloc fish farming technology का इस्तेमाल करने वाला राज्य बना ओडिशा, मतलब कम स्थान पे ज्यादा मछलियों का उत्पादन करने के लिए। और आपको याद होगा राष्ट्रीय रग्बी टीम को स्पॉन्सर करेगा तीन साल के लिए, वो ओडिशा है। यहाँ के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बन गए ओडिशा के? एस मुरलीधर। एस मुरलीधर जो है यहाँ के नए मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं। पहले मोहम्मद रफीक थे, अब वो मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश बन गए। परिश्रम पोर्टल यहाँ पर लॉन्च हुआ, सुमंगल पोर्टल यहीं पर लॉन्च हुआ। और नुआखाई महोत्सव यहाँ पर मनाया जाता है। देश का पहला फायर पार्क कहाँ पर खोला गया? ये ओडिशा में खोला गया। आपसे पूछ सकता है देश का पहला फायर पार्क हो गया। और भारत का पहला टायर पार्क कहाँ पर खोला गया था? भारत का पहला टायर पार्क कमेंट करके बताइए, देखते हैं आपको पता है कि नहीं पता। देश का पहला टायर पार्क कहाँ पर खोला गया? और भारत का पहला पोलिनेटर पार्क, भारत का पहला पोलिनेटर पार्क कहाँ पर खोला गया, ये भी आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। पिछली वीडियो में बताया था मैंने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, थैला बैंक की शुरुआत कहां पर की गई? Where was bag bank started? And the correct answer will be Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ में जो है बैग बैंक की शुरुआत की गई। ये लखनऊ के नगर निगम द्वारा जो है बैग बैंक, थैला बैंक की शुरुआत की गई। अब नगर निगम क्या करेगा, मंडियों में और बाजारों में थैलों की बिक्री करेगा। क्यों? पर्यावरण को बचाने के लिए। और जैसा कि आप सभी को पता पॉलिथीन वगैरह का इस्तेमाल होता है, उससे जो है जो पर्यावरण को नुकसान पहुंचता है उससे बचाने के लिए बाजारों में जो है कपड़े के थैले बेचे जाएंगे, एक तरीके से थैले बेचे जाएंगे, जिनमें से एक का जो कॉस्ट होगा वो पांच रुपये होगा और दूसरा ट्वेंटी रुपीज। तो ये दो थैले बेचे जाएंगे जिनका कॉस्ट ये होगा, पर्यावरण को साफ सुथरा बनाने के लिए, पर्यावरण की रक्षा करने के लिए और शहर को प्लास्टिक मुक्त। इसका उद्देश्य क्या है, क्यों खोला गया है? इसका उद्देश्य अगर आपसे पूछे, प्लास्टिक शहर को प्लास्टिक मुक्त बनाने के लिए, शहर को प्लास्टिक मुक्त बनाने के लिए, ठीक है। अगर आपको याद होगा अभी उत्तर प्रदेश के एक व्यक्ति थे जो पहले मध्य प्रदेश के गवर्नर हुआ करते थे, नाम था लाल दास लालजी टंडन, जिनका हाल ही में निधन हो गया था। और उनके निधन के बाद लखनऊ के अंदर है एक चौक चौराहा, उसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया था, उसका नाम बदलकर लालजी टंडन चौराहा कर दिया गया था। और साथ ही आपको याद होगा हरदोई रोड, हरदोई रोड से चौक चौराहे तक की जो सड़क थी उसका नाम बदलकर भी जो है लालजी टंडन मार्ग कर दिया गया था, ठीक है। साथ ही साथ आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहां से बताता हूं, मुगल म्यूजियम आपको याद होगा, इसका नाम बदलकर छत्रपति शिवाजी महाराज के नाम पर कर दिया गया था मुगल म्यूजियम का, ठीक है। ऐसे तो बहुत सारी चीजों के नाम भी बदले हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है कुछ। और लखनऊ के अंदर आप लोगों को इकाना स्टेडियम मिलेगा। अच्छा, इकाना स्टेडियम का भी नाम बदलकर क्या कर दिया गया, कमेंट करके बताइए किसके नाम पर रख दिया गया है इकाना स्टेडियम। उत्तर प्रदेश का आप बोल सकते हैं एकमात्र ये इंटरनेशनल स्टेडियम है लखनऊ में, इकाना स्टेडियम, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ठीक है। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने संविधान को जानो, ये अभियान किसके द्वारा शुरू किया गया? And the correct answer will be, और इसका जो सही जवाब होगा केंद्र सरकार द्वारा। तो स्कूलों और विद्यालयों में, स्कूल और यूनिवर्सिटीज वगैरह में छात्रों को प्रेरित करने के लिए, अभी सब अपने संविधान की जानकारी के लिए केंद्र सरकार द्वारा अभी हाल ही में संविधान को जानो अभियान शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा नीति आयोग आपने यहाँ पे ऑप्शन में देखा होगा, नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी और इसने किसको रिप्लेस किया था, किस कमीशन को, किस आयोग को इसने रिप्लेस किया था, आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीटिंग डिवाइस बुखारी किसने लॉन्च किया? Who launch the heating device Bukhari? तो ये हिमताप एक तरीके से आप ही हिमतापक है, हिमतापक है और जिसका नाम है हीटिंग डिवाइस बुखारी। तो अभी इसको जो है डीआरडीओ द्वारा लॉन्च किया गया है। जो ऐसे कि जो भारतीय सेना है, आपने देखा होगा वो ठंडे इलाकों में ड्यूटी करते हैं, जैसे सियाचिन हो गया, लेह लद्दाख हो गया, तो वहां पर उनको ठंड से बचाने के लिए एक हीटिंग डिवाइस बुखारी लॉन्च किया डीआरडीओ ने। अब बात डीआरडीओ की है, इसका फुल फॉर्म क्या है आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। स्थापना 1958 में हुआ था और 1958 में ही नासा का भी स्थापना हुआ था 1958 में ही, ठीक है। अच्छा, इसरो का स्थापना कब हुआ था ये आप मुझे बताओ।
और अगर बात करें अध्यक्ष की तो सतीश रेड्डी जो हैं ये डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं, इनका कार्यकाल अभी दो साल के लिए बढ़ा दिया गया है, दो साल के लिए। और मोटो, अगर मोटो की बात करें तो मोटो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे डीआरडीओ का मोटो क्या है। अभी डीआरडीओ ने हेमंत कुमार को, हेमंत कुमार को scientist of the year award से सम्मानित किया था, हेमंत कुमार को scientist of the year award. और अभी एयर ड्रॉफ्ट कंटेनर का निर्माण भी जो है डीआरडीओ ने किया है, एयर कंटेनर ड्रॉफ्ट, इसका नाम था सहायक एनजी, सहायक एनजी एयर कंटेनर ड्रॉफ्ट बनाए थे किसने, डीआरडीओ ने। तो ये सारी जानकारी थी डीआरडीओ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मनाई गई सड़क सुरक्षा सप्ताह का थीम क्या है? What is the theme of the recently celebrated road safety week? And the correct answer will be save yourself to save your family. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा save yourself to save your family. और इस बार ये बत्तीसवां सड़क सुरक्षा सप्ताह मनाया गया है, जो कि 11 जनवरी से हर साल 17 जनवरी के बीच मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? सड़क और जो स्ट्रीट वगैरह है उसके प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए और एक्सीडेंट वगैरह कम करने के लिए, उनको सुरक्षित रखने के लिए, इसलिए सड़क सड़कों और स्ट्रीट्स को सुरक्षित रखने के लिए, ठीक है। अच्छा, आप मुझे बता कमेंट करके बताइएगा ये जो हमारा ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है वो कौन है, कमेंट करो किसके पास है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है और ये last question of the day है, और ये है प्रेसा खेमानी। क्या नाम है? प्रेसा खेमानी। अभी इन्होंने हाल ही में जो है youngest kid, youngest kid to identify, youngest kid to identify flags and country names award जीत लिया है। Youngest kid to identify flags and country name award जीता है और ये मात्र पांच साल की है और इन्होंने पुणे की रहने वाली है। चार मिनट सत्रह सेकंड में डेढ़ सौ देशों की राजधानी उनके झंडे के साथ पहचान कर उनके बारे में बताकर ये रिकॉर्ड बनाया है और इनका नाम जो है वर्ल्ड रिकॉर्ड इंडिया बुक में भी शामिल कर लिया गया है। तो प्रेसा खेमानी ने जीत लिया है youngest kid to identify flags and country name. सिर्फ पांच साल की है, पुणे से है, महाराष्ट्र से। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे सभी important current affairs. And the last question of the day, किस वॉइसरॉय के समय पर सिंचाई आयोग का स्थापना हुआ था? At which viceroy's time was the irrigation commission established? तो दोस्तों ये थी आज की हमारी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्वेश्चंस का एक uh, जो बोल सकते हैं आप कलेक्शन। आप लोगों को ये वीडियो लगा कैसा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताएं अगर कहीं पर भी आपको कोई नज़र कमी नज़र आती है, और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। हर रोज़ साढ़े छः बजे आप लोगों को वीडियो मिल जाया करेगा। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और हाँ, लाइक करके जरूर जाना। Thank you. जय हिंद, जय भारत। pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल से, और टेलीग्राम चैनल आप लोगों को मालूम ही होगा, all India students community search करो, All India Students Community Telegram पर, वहां पर daily current affairs का pdf आप लोगों को मिलता रहेगा। Thank you.